जय श्री कृष्णा मेरे प्यारे दोस्तों, आज की जो ये वीडियो है ये बहुत स्पेशल होने वाली है। इसके पीछे एक रीज़न है। आज मैं बात करने वाली हूँ आप लोगों से हमारी संगत के ऊपर कि जिस तरह के लोग हम अपनी ज़िंदगी में रखते हैं ना, हम वैसे ही हो जाते हैं। एक मैं छोटा सा एग्जाम्पल देकर समझाऊंगी आपको। जैसे कि आपका कोई भी दुश्मन है, मान लीजिए, अगर वो आपको कहता है कि आप सिगरेट पियो, स्मोकिंग करो, तो क्या आप करोगे? नहीं, क्योंकि आपको पता है वो आपके हितैषी नहीं है, तो आप उसकी बातें कभी नहीं मानोगे। लेकिन अगर आपका एक दोस्त आपको इंसिस्ट करेगा कि चलो यार ये तो मॉडर्न टाइम है और आप एक सिगरेट ले भी लोगे तो क्या फ़र्क पड़ता है, तो वो जो खुद वो कर रहा है वो आपको भी करवाएगा। अगर उसने ड्रिंक किया, वो आपको भी कह रहा है, इंसिस्ट कर रहा है कि यार एक अगर पी लेते हो तो क्या फ़र्क पड़ता है, तो आपने भी किया। मेरे कहने का मतलब यह है कि जैसे लोगों में रहोगे आप धीरे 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 वैसे ही होते जाओगे। इन ऐसे लोगों को कई बार हम नेगेटिव लोग कहते हैं। आपकी ज़िंदगी जैसे लोगों से भरी होगी ना, आपकी लाइफ वैसे ही होती जाएगी। अगर आप एक ऐसे लोगों में बैठते हो जो आपको अच्छी बातें सिखाते हैं, आपकी ज़िंदगी को और पॉजिटिव मोड पे लाके खड़े करते हैं, तो ऐसे लोगों से क्या होता है, सीखने को बहुत कुछ मिलता है और आपकी लाइफ में इम्प्रूवमेंट होता है। तो ये डिपेंड कर, करता है कि आप ऐसे दोस्तों को कैसे चुनो। अगर आपको लगता है ना कि मेरे दोस्त में ये कमी है, या तो आप कोशिश करो कि वो भी ठीक करे अपने आप को, या कोशिश करो अगर आप वो सही नहीं हो पाता ना तो थोड़े टाइम के बाद आप उसको छोड़ दो। उसके पीछे रीज़न है कि वो तो कभी सुधरेगा नहीं और आपको बिगाड़ के मानेगा, ठीक है। तो ये दोस्त ही होते हैं जो हमें बुरी आदतें डालते हैं, ये सिर्फ दोस्त ही होते हैं। अगर आप किसी से भी सुनोगे ना कि मैंने ये अपने दोस्तों मैंने स्मोकिंग सीखी, तो कहाँ से सीखी? ये दोस्तों से ही सीखी, जो उनके साथ उठते बैठते थे उन्हीं लोगों से सीखी। तो जो हमारी संगत होती है ना, वो हमारा कैरेक्टर डिसाइड करती है। तो जैसी संगत में आप बैठोगे आपका भी नाम वैसा ही लिया जाएगा।